नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। अभी की बड़ी खबर breakingnews के बारे में बात करेंगे। जो जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैं वही जानकारी देता हूं जो महत्वपूर्ण होता है, जो सही होता है, सटीक होता है। राजनीतिक मुद्दा हो, भर्ती परीक्षाओं से संबंधित कोई खबर हो, आम जनता का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, महंगाई का मुद्दा हो, कोई खबर हो, इस चैनल के माध्यम से दिखाई जाती है। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद की शपथ हो गई। बेरोजगारों को सरकार से क्या आस है, इस पर चर्चा करेंगे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपने पूरा चुनाव प्रचार देखा होगा, पूरा चुनाव प्रचार, एक बार भी बेरोजगारी पर बात नहीं की गई, नौकरी पर बात नहीं की गई, कितनी भर्तियां आएंगी बात नहीं की गई, रिक्त पदों पर बात नहीं की गई। और आपने यहां तक देखा होगा कि शपथ ग्रहण समारोह में उद्योगपति भी शामिल थे। जिस तरह से निजीकरण के क्षेत्र में विभागों को भी झोंकने का प्रयास किया जा रहा है, जैसे रेलवे का निजीकरण, एयरपोर्ट के बारे में आपको भाली, भली भांति मालूम होगा, एयरलाइन के बारे में भली भांति मालूम होगा किस तरह की स्थिति है, एलआईसी के बारे में मालूम होगा, आप सब जानते हैं। बैंकों के बारे में आपको मालूम होगा कि बैंकों का भी निजीकरण करने की तैयारी चल रही है। तो क्या निजीकरण से नौकरियां बढ़ जाएंगी? मैं आपको बताना चाहता हूं, निजीकरण मत, मतलब होता है कि प्राइवेट सेक्टर किसी के हाथों में किसी वस्तु को सौंप देना। भैया अब आप इतने साल तक देखो, अपने हिसाब से कर्मचारी रखो, अपने हिसाब से सैलरी दो, सरकार हस्तक्षेप नहीं करेगी। अब सवाल है सरकार को क्या लाभ है? सरकार को लाभ हो सकता है, वह सरकार जाने किस तरह का लाभ है, सरकार ही बता सकती है। उत्तर प्रदेश में नए तरीके से नए सरकार की शुरुआत है, क्योंकि हम एक पंचवर्षीय योजना पार कर चुके हैं, दूसरे में प्रवेश किए हैं। और पिछले वर्ष यानी कि 2017 से लेकर 2022 तक कितनी भर्तियां लंबित हैं आपको भली भांति मालूम होगा। अब 2022 से लेकर 2027 तक कितनी भर्तियां कंप्लीट होंगी, कितनी भर्तियां आएंगी, तो मैं एक आपको डाटा देना चाहता हूं, एक आपको महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहता हूं। मैं आपको बता दूं भर्तियाँ किस प्रकार से की जाएंगी, किस तरह से भर्तियाँ आने की उम्मीद है, ये हमारी सोच है, हमारी जानकारी है। आपकी सोच हमसे भिन्न हो सकती है, लेकिन समय के साथ किसकी सोच सही निकलती है, किसकी जानकारी सही निकलती है, तब निश्चित होगा जब समय आएगा। उत्तर प्रदेश की जितनी भी पेंडिंग भर्तियां हैं, पहले उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से शुरुआत करते हैं और अन्य आयोगों और बोर्ड की बात नहीं करेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रक्रिया आज पूरी हो या दस साल बाद पूरी हो, पूरी होती है, लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रक्रिया बहुत कम फंसती है। और मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में जहां तक पदों की संख्या को लेकर, भर्तियों को लेकर, अधियाचन को लेकर, उस पर चर्चा जरूर करूंगा। बेराज बेरोजगारों को सरकारी नौकरी रोजगार की आस वर्तमान सरकार से है। महंगाई पर लगाम लगेगी, इस इस बारे में बेरोजगार सोच रहे हैं, मांग कर रहे हैं, क्योंकि बेरोजगारी कम रहेगी, बेरो रोजगार मिलेगा, नौकरी मिलेगी, महंगाई कम होगी, तभी बाहर रहकर पढ़ाई कर सकते हैं। अन्यथा भैया पढ़ाई करना किसी के बस की बात नहीं। कौन पंद्रह सौ का गैस सिलेंडर और पाँच हज़ार रुपये रूम भाड़ा देकर पढ़ाई कर पाएगा। तो सरकार को इसके बारे में सोचना चाहिए। जहाँ तक रही भर्तियों की गति के बारे में, तो पुरानी भर्तियों को कंप्लीट होने में 2023 का समय लगेगा। मैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की बात कर रहा हूँ, फिर आज बोल रहा हूँ, और हमने आपसे साफ साफ कहा था कि जूनियर इंजीनियर की परीक्षा अप्रैल माह में कराने की तैयारी चल रही है, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी की कार्य प्रक्रिया पर संशय रहता है। क्यों? क्योंकि भर्ती परीक्षा कैलेंडर जो जारी किया जाता है उसके हिसाब से कार्य अभी तक तो नहीं हो पाया है, आगे क्या होगा। हमने आपसे कहा था कि 15 मई के बाद परीक्षाएं कंडक्ट कराई जाएंगी। जूनियर इंजीनियर की परीक्षा और एसओ की परीक्षा को अगर छोड़ दिया जाए। हमने यह भी कहा था कि जो 20 भर्तियां लंबित हैं, 18 भर्तियां लंबित हैं, पूरी भर्ती पूरी होने में यानी कि बीसों भर्तियों को पूरा होने में, ज्वाइनिंग मिलने में 2023 का समय आ जाएगा, यानी कि लोकसभा चुनाव से ठीक छः महीने पहले आपको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा, जिससे आपका याददाश्त ताज़ा रहे। देखिएगा, अगर ऐसा ना हो तब कहिएगा, इंतजार करिए। जो लोग अप्रैल में परीक्षा वीडियो की करा रहे थे, लेखपाल की करा रहे थे, उनसे पूछिए कि भैया परीक्षा क्यों नहीं हो रहा है। तो बातों को समझ गए। नई भर्ती की शुरुआत लोकसभा चुनाव के आठ महीने पहले से शुरू हो सकती है, यानी कि 2023 से नई भर्तियां आनी शुरू होंगी। एक भर्ती को छोड़कर मैं जिक्र नहीं कर सकता, लेकिन ज़्यादातर भर्तियां उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि नई भर्ती पीईटी परीक्षा के बाद और 2023 से इसकी शुरुआत हो सकती है, क्योंकि 24 में चुनाव है। तो आप बातों को समझ गए। और चुनाव होने के बाद, लोकसभा चुनाव होने के बाद पुरानी भर्ती को पुनः गति दी जाएगी, पूरा किया जाएगा। उसके बाद 25 से भर्तियों पर काम शुरू हो जाएगा। तो बातों को समझ गए होंगे, 26 तक चलेगा, उस 27 में चुनाव है। तो अगर जानकारी पसंद आ रही हो तो भैया लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पर सेलेक्ट करिएगा। तो बात समझ गए होंगे, मुख्यमंत्री जी से आस है कि नौकरी देंगे, रोजगार देंगे, संविदा प्रक्रिया को समाप्त करेंगे, आउटसोर्सिंग प्रक्रिया को समाप्त करेंगे, निजीकरण पर थोड़ा कम फोकस करेंगे, सरकारी नौकरी पर ज़्यादा फोकस करेंगे जिससे लोग बेरोजगार न रहें। जब संविदा आउटसोर्सिंग बंद हो जाएगा तो भर्तियों की भरमार होगी। वीडियो नई भर्ती पुरानी भर्ती पर चर्चा करना चाहता हूँ। वीडियो भर्ती परीक्षा हमने कहा था कि जून से लेकर सितंबर के बीच हो सकती है, जून से लेकर सितंबर के बीच। आज नहीं बताया हूँ भैया, बहुत पहले बताया हूँ, आपको मालूम होगा अगर आप वीडियो रेगुलर देखते होंगे। नई भर्ती की जहां तक बात है तो नई भर्ती कब आएगी? नई भर्ती आएगी 2023 में। ग्राम सेवक की भर्ती आ सकती है, यानी कि ग्राम विकास अधिकारी, एक ग्राम पंचायत अधिकारी होते हैं, एक ग्राम विकास अधिकारी होते हैं और एक ग्राम विकास अधिकारी समाज कल्याण होते हैं। तो मैं ग्राम विकास अधिकारी की बात कर रहा हूँ, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर की बात कर, कर रहा हूँ, जो पहले ग्राम सेवक के नाम से जाने जाते थे। तो इसकी वैकेंसी 2023 में आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि 2024 में चुनाव है। UPTET परीक्षा परिणाम कब आएगा और उत्तर कुंजी कब तक आएगी, तो हम आपको बता दें प्रक्रिया सोमवार से आगे बढ़ेगी और अप्रैल के फर्स्ट वीक में परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाएगा। अधिकतम सेकंड वीक की मैंने बात की थी बहुत पहले, अधिकतम। तो आप लोगों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं, सोमवार से प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। तो जितने भी UPTET वाले हैं तैयार रहें परिणाम देखने के लिए। पंजाब सरकार को केंद्र का झटका, फ्री व्यवस्था ठप। जैसा कि आपको मालूम होगा कि पंजाब सरकार ने कहा था कि हमारी सरकार बनेगी तो 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे, लेकिन सरकार ने पूरी व्यवस्था पर जो डंडा फेरा है भैया, मैं उसके बारे में क्या बताऊं, आप ही देख लीजिए। पंजाब में अब नहीं मिलेगी 300 यूनिट मुफ्त बिजली, केंद्र ने जारी किए सख्त आदेश। और आदेश में क्या कहा गया, देखिए जो आदेश है आदेश है, मैं आपको बता दूं कि डिजिटल मीटर लगाए जाएंगे, रिचार्ज किया जाएगा। रिचार्ज जब विद्युत विभाग का निजीकरण किया जाए तो जो कंपनी लेगी वह व्यवस्था करेगी, केंद्र जैसा आदेश देगा रिचार्ज करिए, जिसे मोबाइल में रिचार्ज करते हैं। जब तक रिचार्ज है तब तक आपके घर में उजाला है, जब रिचार्ज खत्म तो उजाला खत्म, यानी कि रोशनी खत्म। क्या बहुत अच्छी व्यवस्था है? गरीब के घर में रोशनी कैसे होगी? अगर सरकार ने गरीब के घर में उजाला करने के लिए 300 यूनिट बिजली फ्री देने का वादा किया था, उसके घर में उजाला कैसे होगा? कुछ लोग कह रहे हैं कि फ्री फ्री करके जो है, फ्री देकर बिजली जो है डेवलपमेंट को रोका जा रहा है। इसी तरह फ्री देते रहेंगे तो देश गर्त में चला जाएगा, डेवलपमेंट कैसे होगा? तो मैं आपको बताना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश में फ्री राशन क्यों मिल रहा है? अगर राशन लेकर हम अपने पेट को भरते हैं, और आपको मालूम होगा कि मिट्टी के तेल और सब बंद हो चुका है, तो उजाला कैसे होगा? उजाला होगा बिजली से। तो राशन अगर फ्री इंपॉर्टेंट है तो बिजली भी पंजाब में फ्री इंपॉर्टेंट है, है या नहीं है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, बातों से सहमत होकर बताइएगा। अगर राशन देकर, रिफाइंड तेल देकर, चना देकर, नमक देकर डेवलपमेंट हो सकता है, तो 300 यूनिट गरीबों को बिजली देकर क्यों नहीं डेवलपमेंट हो सकता है? हो सकता है। क्या दिल्ली में नहीं मिल रहा है? क्या दिल्ली के स्कूल बहुत ही ख़राब हैं, वहाँ डेवलपमेंट नहीं है? तो बातों को समझने का प्रयास करिए, आखिरकार ऐसा क्यों किया जा रहा है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि राय हमारे आपकी हमारे लिए अति महत्वपूर्ण है। इसी प्रकार की अगर आपको ऑथेंटिक जानकारी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट कर दिया। हिंदी भारत, नमस्कार।